मैंने पहली बार श्री राहूल गांदी को पंजाब के एक शहर जालंदर में टीवी पे बैठे देखा था मैं बारवी कक्षा में था तब राहूल गांदी जी की सिरफ एक ही बात सुनता था कि उनका एक ही सपना है कि कॉंग्रेस पार्टी के दर्वाजे देश की युवाओं के लिए खोल दे उनका ये परिवर्तन लाने की शमता सरफरोशी का ये नतीजा है कि मेरे जैसा युवा जिसने उनको पहली बार टीवी में देखा था आज राश्ट्रिय मीडिया पैनलिस्ट के रूप में मुझे टीवी पे बिठा दिया ताकि मैं श्री राहूल गांदी की बात लाखों करोडों हिंदुस्तानियों के सामने रख सकूँ मैं आपका कोटी कोटी धन्यवाद देता हूँ 2014 में इस देश की जनता ने जिन आशाओं से जिस अपेक्शा से मोधी सरकार को जो परचंड जनरेश दिया अगर आज उसको वास्तविक्ता और जमीनी हकीकत के तराजू में तोला जाए तो एक बहुत बात लिखी याद आजाती है देश ने मांगी थी एक उजाले की फकत की एक किरण देश ने तो मांगी थी उजाले की फकत की एक किरण राजा ने हुक्म दिया चलो आग ही लगा दी जाए ये पहली सरकार है जिसने अपनी आंकार में विफल आर्थिक नीतियों से हमारे देश का गला गोड दिया किसान की थाली से अन चीन लिया रोजगार से उसकी रोजगार चीन ली वेपारी से उसका कार खाना चीन लिया और ग्रहनी से उसकी पूंजी चीन लिया शिरिमती सोनिया गांदी ने हाली में कहा था Act first doesn't mean thing second सरकारे सोचती हैं, समझती हैं, फिर करती है ये ऐसी सरकार है जो ना सोचती है और ना ही समझती है और इस सब की कीमत कौन चुका रहा है मोधी जी की विफल नीतियों की कीमत आप और मैं अपनी गाड़ी कमाई गवा के चुका रहे हैं पहले तो इस सरकार ने महंगाई और बेजोलकारी का जखम दिया फिर नोट बंदी और बेवक्त जी एस्टी से उन जखमों पे नमक छिड़का और उसका असर मंदी से आज मंदी से आज उद्योग जगत पस्त है महंगाई से आम आदमी तरस्त है और मोधी जी जुमलों में व्यस्त है ये है इसका नतीजा ना खाऊंगा ना खाने दूंगा नारा करने वाले कहते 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 इस देश की अर्थ विवस्ता कोई खा गए ये कहां का इंसाफ है मोधी जी आम आदमी आंकडों की जादू गिरी नहीं समझता वो बड़े बड़े शब्द GDP, GVA, Interest Rate बैंकों का NPA नहीं समझता आम आदमी के लिए अर्थ विवस्ता के सिरफ चार स्थम होते हैं रोजगार, तेल की कीमत, डाल सब्जी की कीमत और सिलंडर की कीमत जब आदमामी अर्थ विवस्ता को तोलता है सिरफ इन चार पहलियों पर देखता है और आज क्या हुआ? आज पेट्रोल पंप पेट्रोल पंप नहीं है वो सरकार के लूटने के अड़े बने हुए है एक तरफ हमारी सरकार थी 110 डॉलर पे तेल था फिर भी इस देश में 70 रुपए पे था एक मोदी जी की सरकार है के डॉलर 50 डॉलर पे भी आ गया फिर भी तेल 70 रुपए पे बिकना था इस सरकार का एक डायत वता के जनता को धूप ना लगे एक तरफ मनमोहन सिंग जी की सरकार थी जब अंतराश्य सर्वे तेल की कीमते महंगी थी सरक देश पे कोई बिना टैक्स लगाए खजाने से पेसे भरे और एक ये सरकार है आपकी जेबों में हाथ डालके साड़े साथ लाग करोड रुपया टैक्सों में निकाला और अपने खजाने भरे क्यों? साड़े पांच करोड इस देश का वेपारी जिसे में से मी कहा जाता है जो पंदरा करोड लोगों को रोजगार देते हैं साड़े पांच करोड में सी मध्यमबर छोटा वेपारी जो पंदरा करोड वो आज मोदी जी से पूछला है कि क्यों हमारे कारखानों पे ताले लग रहे हैं और जो गवन बाज काम भी नहीं करते उनकी तजोरियां भर रही है ये कहां काइन साफ है जो कारवा पंदरा लाग से शुरू हुआ था वो आज फिसलते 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 पकोडों पे आखे रुक गया है जो कारवा पंदरा लाग से शुरू हुआ था वो फिसलते फिसलते पकॉडों पे आ गया है ये क्यों मोदी जी अपने दोस्तों को तो पच्पन हजार करोड रुपया देके अंगरेजों के पास भेज दिया और बिहार के एक किसान को अंगरेजी में इंकम टैक्स का नोटिस थुमा दिया उसकी क्या गलत साथ सो रुपे में होता था आज मैं वो साथ सो रुपे में क्यों खरीद रही हूं और परमोदी जी को ये अवाज नहीं आ रही क्योंकि दिवारे बहुत उची हो गई है परमोदी जी भूल गए है पर मोदी जी बूल गए है कि एक आंसू भी हकूमत के लिए खत्रा है एक आंसू भी हकूमत के लिए खत्रा है तुमने अभी देखा नहीं आंखों का समंदर होना वक्त की कमी है अंत में सिरफ इतना कहूंगा कि जिम्मेदारी अब हम पे है जनता ने मोर्चा खोल दिया है अब हमें आवाज उठानी है जो पाखंडी राष्ट्रवाद की खोल में छुपे बैठे है उन्हें बेनिकाब करना है और अब सभी लोगों को घर घर जाके एक संदेश देना है कि अब अच्छे दिन आने वाले हैं क्योंकि मोदी जी अब जाने वाले है शुक्रिया